वेलकम टो आड चैनल सूपर बाइट्स स्वागत है आपका इस चैनल में आज हम डिसकस करेंगे इंगलिश ग्रैमर के टॉपिक टैन्स के बारे आज का हमारा टॉपिक है टैन्स टैन्स जो की बहुत ही इंपोर्टेट्ट टॉपिक है एक्जाम्स में जित्ते भी कॉम्पिटिटिव एक्जाम्स हो और एक पच्चो को स्कूल टाइम पे भी बहुत ही ड्याने वाला टॉपिक भी है इस वीडियो के थुरू हम कोशिश करेंगे कि आपकी टैन्स से रिलेटेड प्रॉब्लम्स का सल्यूशन हो और आप इजिली एक्सराइज को सॉल्व कर सको और कॉम्पिटिटिव एक्जाम्स में भी अच्छे से कॉशिंस को अटाइम कर सको टैन्स में टैन्स टैन्स आखिर होता क्या है टैन्स हमें बताता है एक सेंटेंस में एक्षन के बारे में कि एक्षन हुआ कब पास्ट में हुआ प्रसंड में अभी हो रहा है या फ्यूचर में होगा बेजिकली टैन्स के थ्री टाइप्स होते हैं पास्ट जो बीद गया प्रेजंट जो अभी वर्तमान में चल रहा है फोर टाइप्स होते हैं, first is present indefinite, जिसका दूसरा नाम है simple present, present continuous, present perfect and present perfect continuous, इसी तरह past tense की भी four टाइप्स है, simple past, जिसका दूसरा नाम past indefinite, past continuous, past perfect and past perfect continuous, future tense की four टाइप्स, first is simple future, second is future continuous, third future perfect and fourth future perfect continuous, तो आज बात करते हैं, सबसे पहले simple present tense की, simple present या present indefinite, क्या पैचान होती है इसकी, ज्यादा तर sentence में इसकी पैचान होती है, वक्यों के अंत में आता है, ता है, ती है, ते है, और simple present के affirmative sentence में, इसका simple सा format होता है, subject, verb की first form के साथ में, s या es plus object, subject में, he हो, she हो, it, या कोई singular name हो, तो verb की first form के साथ में, s या es लगता है, जैसे एक example देती हूँ, मैं आपको, I go to market, मैं बाजार जाता हूँ, या जाती हूँ, I, I के साथ में, जो verb होती है, जो first form ही use होती है, s या es नहीं लगता है, second example, she goes to temple, she, subject, goes, मैंने अभी बताया था, he, she, it, और singular name हो, तो verb की first form के साथ, s या es लगेगा, she के साथ में लगाएंगे, goes, to temple, temple is, object, इसी तरह की से, she enjoys playing the piano, she के साथ में enjoys, s लगा है, क्योंकि she, singular, एक, second rule है, simple present tense का use होता है, जादतर, जब हम custom के बारे में बात करते हैं, या habits, आदतों के बारे में, जैसे, she gets up early in the morning, morning में वो जल्दी उठती है, daily morning में जल्दी उठती है, आदत है, habit, तो she gets up early in the morning, she के साथ में gets, she क्योंकि singular word है, I play tennis every morning, I के साथ में मैंने पहले भी बताया था, वोब में ऐसे यह यह नहीं लगता है, थर्ड रूल है, simple present tense, use होता है, general truth बताने में, universal truth बताने में, जो सच बात है, example, the earth revolves around the sun, earth चक्कर लगाती है, sun के चारों तरफ, earth singular है, इसलिए हमने verb revolve में s लगाया है, और यह कि यह general truth है, man is mortal, यह सच बात है, कटू सकते हैं, इसलिए हमने is verb का use किया है, proverbial lines में भी simple present tense का use होता है, जैसे example, if winter comes, winter एक season का नाम है, एक single season है, इसलिए if winter comes, come verb में s लगाया है, इसलिए है, if winter comes, can spring be far behind, negative, simple present के affirmative sentence में verb का use होता है, लेकिन negative sentence में, do, does, helping verb का use किया जाता है, इसमें भी he, she, it और similar number के साथ does, बाकि सब के साथ do का use करते हैं, कभी भी negative और interrogative sentence में, वापिस verb के साथ s या es का use नहीं करते हैं, अगर does में लगावा है, एक्जामपल, जैसे, my mother does not cook food, भी pattern, subject, do या does, जो की इसकी helping verb होती है, plus not, plus verb की first form, my mother singer है, लेकिन does में, s या yes का use हो गया है, इसलिए cook, simple verb की तरह आएगा, food is object, second example, they do not understand English, do not, they plural है, इसलिए plural के साथ में do का use किया है, ये इसका negative type है, third type होता है, interrogative, means question, आप question पूछ रहे हो, you are asking a question to someone, तो format होता है, सबसे पहले helping verb आती है, do या does, plus subject, plus main verb, plus object, plus other words, example, do they worship God, do, helping verb, सबसे पहले, they, do इसलिए यूज किया, because they plural subject है, main verb, worship, ऐसे ये स, ये है क्योंकि, God, object, do they worship God, second example है, do they understand English, do helping verb, they, subject, understand, main verb, verb की first form, and English is object, अब बात करते हैं, second tense, present continuous tense, ज़्याद तर इसकी पहचान होती है, जो काम अभी वर्थमान में, जो action अभी present में चल रहा है, इसलिए, इनके sentence में ज़्याद तर, वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रही है, आता है, इसका जो format होता है, subject पहले, helping verb यूज होती है, वो होती है, is, and, are, verb की first form, plus ing, plus object, plus other words, जैसे example है, तो girls are singing and dancing, the girls, subject, are, helping verb, singing, sing, verb की first form, ing, and dancing, same verb, the girls are, आर, इसलिए यूज किया है, is word, is, helping verb का यूज होता है, singular subject के साथ, am का यूज होता है, I के साथ, are का यूज होता है, plural subjects के साथ में, सेकिंड एक्जाम्पल है, we are eating oranges, we, plural subject, इसलिए यूज किया है, are, helping verb का, eat verb की first form, plus ing, oranges, objects, third, my friend is waiting for the train, my friend, subject, single subject, singular, is, इसलिए यूज किया है, waiting, wait plus ing, for the train, object, second, negative में, not का यूज होता है, जिसमें सबसे पहले यूज करते हैं, subject, then helping verb, is mr, then not, then verb की first form, plus ing, then object, example, same वही repeat करूँँगी, जैसे था, we are eating oranges, तो, we subject, are, helping verb, eating, verb की first form, plus ing, and mangoes, object, we are, then not, we are not eating mangoes, we subject, are, helping verb, not लगा दिया, negative के लिए, eating, plus object, mangoes, second, we are not playing hockey, we subject, are, helping verb, not negative के लिए, playing hockey, we है, plural subject है, इसलिए, हमने helping verb, are का use किया है, is, हमेशा, singular, subject के साथ में, use होता है, और I am के साथ में, interrogative में, WH word से अगर शुरू होता है, तो what, where, what are you doing, like, लेकिन अगर helping verb से शुरू होता है, तो सबसे फेले, present continuous tense की helping verb लगाते हैं, is, am, are, plus subject, plus verb की first form, plus ing, plus object, plus extra other words, example first है, are you going to Japur, are, are, you, you plural, second person, इसलिए, are, लगाया है, you के according, are, helping verb, you, subject, going, go, plus ing, to Japur, object, are we eating mangoes, are, again, plural, we के साथ में, are we eating mangoes, are, helping verb, we subject, eating, main verb, mangoes, object, are we playing hockey, इस तरीके से, present continuous tense को आप, दुभारा डीटेल में, पढ़ सकते हैं, then, third, present perfect tense, ये tense हमें बताता है, कि कोई action, कोई काम, अभी अभी समाप्त हो चुका है, means, complete हो चुका है, इसलिए, जादा तर इस tense के, वाक्यों में, चुका है, चुकी है, चुके आता है, मैं अपना काम, खत्म कर चुका हूं, I have completed my work, इसका फॉर्मेट होता है, subject, इसकी helping verb होती है, plus has, have, के साथ में आती है, verb की, third form, plus object, has, यूज होता है, singular के साथ में, and have helping verb यूज होती है, plural subjects के साथ में, I के साथ में, हमेशा यूज होता है, have, example, the girls have learned their lessons, means, girls अपने lessons को, complete कर चुकी है, याद कर चुकी है, इसलिए, the girls, subject, have, plural थी girls, बहुत सारी थी, learned their lessons, I have lost my book, मैं अपनी बुक हो चुका हूँ, मैंने अपनी बुक हो दी है, I, subject, I के साथ में, have helping verb, lose की third form, lost, my book is object, third example, he has read this novel, he, subject, singular subject, इसलिए, has, read, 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 third form, this novel, object, इस sentence की जादा तर, कुछ adverbs है, like, just, already, recently, now, yet, till now, जिनका sentence में, जादा तर, use किया जाता है, अगर इसी tense का negative बनाना है, तो हम यूज करेंगे, सबसे पहले, subject, then, has, have, जो इसकी helping verb है, present perfect tense की, then, not, then, verb की third form, then, object, then, other, rest words, example, the girls have not, the girl subject, then, help, verb, helping verb, then, not, negative verb, learnt, verb की third form, their lesson, second, I have not lost my book, I have, then, negative verb, not, lost my book, he, has, not, read, this, novel, he, subject, has, then, negative word, not, read, this, novel, इसी तरीके से, इसका integrative बनाने है, तो सबसे पहले, helping verb, use करेंगे, question के लिए, the helping verb है, present perfect tense की, has, have, then, subject, then, verb की third form, then, object, like, first example, has a train, repeat, has the train arrived, has helping verb, the train object, arrived, has he, read, this novel, has helping verb, he, subject, read, singular है, single subject है, एक, ही, इसलिए, has का, use किया है, has, he, read, this novel, this novel is, object, इस तरीके से, आप, helping verb भी, fill कर सकते हो, four type है, present perfect continuous tense, इस tense में, ज़्यादा तर, समय के साथ, वाक्य के अंत्मी रहा है, रही है, रही है, आता है, past में, कोई work है, जो चल रहा है, और at this time भी, उसका असर present पर है, वरत्मान में, वा भी चल रहा है, लेकिन समय के साथ, time use होता है, जिसके लिए, words use में आते हैं, since, और for, plus helping verb होती है, has help, इसी के साथ में, use होता है, plus being, being, e, e, n, plus verb की first form, plus ing, then object, then since, or for, then time, example है, like, the child has been sleeping for two hours, past से सो रहा है, और अभी तक सो रहा है, effect है अभी भी, the child, subject, has, एक ही बच्चा है, इसलिए singular है, has, been, sleeping verb की first form, plus ing, for two hours, since, और for का use होता है, since, जो बताता है, point of time, जब हो, तब since का use करते है, और period of time हो, duration हो, two days, two hours, two months, तो four का use करते है, right, it has been raining, since, Monday, Monday, point of time, Monday से बारिश, हो रही है, it, singular, has been, verb की first form, plus ing, since, and Monday, negative अगर बनाना हो, इसी tense का, then subject, has, helping verb, किसे auxiliary verb भी बोलते है, has or have, plus not, plus been, then verb की first form, then ing, then object, then since for, like, she has not been teaching, in this school, for three years, she, subject, has, singular है, has verb, has, helping verb का use किया है, not for negative, been, verb की first form, plus ing, teaching, and this is school, object, for three years, which three years, duration, three साल, period of time के लिए, यूज करते हैं, for, इसी तरीके से, tense का, अगर, innovative question बनाना हो, innovative बनाना हो, then has have, first, we will use helping verb, has have, then subject, then been, then verb की first form, plus ing, then object, then since or for, then time, like example, has it been raining for two days, has, helping verb, first, it, subject, then been, has इसलिए आया, it, singular, been, raining, rain plus ing, for two days, for two days, which two days, दो दिन से, इसलिए four का यूज की है, point of time नही है, has she been working in this school, since 2011, 2011, point of time 2011 से, then has, singular, इसलिए she singular है, इसलिए has helping verb का यूज हुआ है, been, working verb की first form, plus ing, in this school, since 2011, इस तरीके से, आप present tense को पड़ सकते हैं, इस वीडियो में हमने डिसकस किया था, present tense के four types के बारे में, simple present, present continuous, present perfect, present perfect continuous, next video में हम बात करेंगे past tense की बारे में, हम आशा करते हैं कि हमारे प्रयास आपको आपके लिए लाब्धायक रहा होगा, grammar के और भी difficult topics जिनमें आपको problem आती है, तो आप हमें इस वीडियो के comment box में लिखकर बता सकते हैं, हम जल्दी उससे related problem का solution करें, तब तक बने रहे हमारे इस channel, माई सूपर बाइट्स के steady bites में, और प्लीज इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, ताकि और भी student इस matter से फायदा उठा सकें, Thank you so much.